अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इस लाल सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए और पास लगे बैल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे आपको मेरी आने वाली हर नई वीडियो भी नोटिफिकेशन लेगती रहेंगी यह देखें गर्मा गरम मसालेदार अर्बी की सब्जी एकदम रेडी है वाओ खुश्बू तो बहुत ही अच्छी आ रही है हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब आज मैं आपके लिए लेकाई हो एक नई डिश आज हम बनाने वाले हैं सूखी मसालेदार अर्बी की सब्जी तो रेसिपी जानने के लिए बने रही है वीडियो के लाइट तक तो चले बनाते है इसे बनाने के लिए मैंने यहापर लिया ह एक पोन्ड अर्बी, एक टमाटर का पेस्ट, एक प्याज का पेस्ट, सर्सो का तेल, दो टेबल स्पून, आदा चम्मच, जीरा, पिंचो पहीं, आदा चम्मच, हल्दी, 5-6 हरी मिर्च जिनको मैंने ग्राइंड कर लिया है, आदा चम्मच, लाल मिर्च पावडर, आदा च कि अच्छे से गरम हो चुका है अब इसमें अर्बी एड़ कर देंगे, इनको थोड़ा सा फ्राइ करेंगे, ज्यादा फ्राइ नहीं करना है आप जब भी अर्बी की सबजी बनाएं उसको सरसो के तेल मी बनाएं उससे क्या होता है उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हम इसको लगातार चलाते रहेंगे जिससे यह जले लहीं और हम इसको थोड़ा लाइट ब्राउन होने तक पकाना है यह देखिए अर्बी लाइट ब्राउन हो चुकी है अब हम इसको निकाल लेंगे अर्बी को हमने निकाल लिया है इसमें थोड़ा ओयल भी बच गया है अगर आपको लगे कि कम है तो आप इसमें और भी ओयल कर सकते हैं अब हम इसमें जीरा आड़ कर देंगे जीरा ब्राउन होने के बाद हम इसमें अनियन एड़ कर देंगे इसको एक से दो मिनिट तक पकाएंगे एक मिनिट पकने के बाद हम इसमें अद्रग लसन का पेष्ट भी एड़ कर देंगे और इसको भी अच्छा से पका लिए प्याज और अद्रग लसन का पेष्ट हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है अब हम इसमें मसाले अड़ कर लेंगे लाल मेर्च पाउडर हल्दी हरी मेर्च बारिक कटीवी गरम मसाला नमक और हींग मसाले अच्छे से पक चुके हैं अब हम इसमें टमाटर का पेष्ट भी आड़ कर लेंगे और इसको भी अच्छे से पका लेंगे मसाला हमारा रेड़ी हो चुका है अब हम इसमें अर्भी आड़ कर लेंगे इसको दो से तीन मिनट तक पकाएंगे दो से तीन मिनट पकनने के बार हमारी सुखी मसालेदार अरभी की सबजी एकदम रेड़ी है अब मैं इसको सर्फ कर लेती हूँ ये लीजिए गर्मा गर्म मसालेदार अरभी की सबजी एकदम रेड़ी है आपको आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट में जरूर बताइए और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक्यू